अगर कुछ हासिल करने का लक्षते हो तो कोई भी चीजा संभब नहीं है इसी बात पर अमल किया है गुजरात के दो अलग-अलग किसान अजे भाई हिर्पारा और उर्विन पटेल ने जो फार्मिंग की नई टेकनिक से सालाना अच्छी कमाई कर रहे है अजे भाई अपनी 30 भीका जमीन पर पाच अलग-अलग तरह की फसले एक साथ लगा रहे हैं साथी वो मल्चिंग प्रोसेस से और्गेनिक खेती कर रहे हैं जिससे अजे भाई सालाना पाच लाक रुपे की कमाई कर रहे हैं तो उर्विन इंटिग्रेटेट फार्मिंग करके अपनी दो एकड जमीन पर मल्टी क्रॉपिंग करके 10 तरह की फसले उगा कर सालाना 10 लाक रुपे की कमाई कर रहे हैं फार्मिंग में लगातार हो रही परिशानी नुकसान और कम आएके चलते दोनों ही किसानों ने कुछ अलग करने की ठाने अजे भाई और उर्विन दोनों किसानों ने कई सालों तक फार्मिंग में काफी नुकसान देखा जिसके बाद उन्होंने अपनी खेती को नए सीरे से शुरू किया और अलग-अलग किसम की फसल लगाना शुरू किया साथी खुद से बनाई खात का यूज करना भी शुरू कर दिया जिसके चलते उन्हें काफी अच्छी क्वालिटी की फसल मिलने लगी जिस टकनीक का दोनों किसान استعمال कर रहे हैं ये फार्मिन की नई टेकनीक है जिसमें कम समय और मेहनत में अच्छा प्रोडक्शन मलता है अजे भाई अपने खेत में मल्चिंग टेकनीक का यूज कर रहे है इस टेकनीक में कमपानी और केमिकल का इस्तमाल किया जाता है अजे भाई अपने खेत में खासतोर पर मिर्शी की फसालूगा रहे है तो ओर्विन इंटिग्रेटेड फार्मिंग के तहट हल्दी, मसालों और सबजियों के साथ फलो की खेती कर रहे है अजे भाई और ओर्विन इन दोनों किसानों ने अपनी मेहनत और कुछ अलग करने की जित से अपनी किसानी को आज नई रहा दी है जिससे सालाना वो दोनों काफी अच्छी कमाई कर रहे हैं आप भी अपनी किसानी को नई रादे कर हमारी पॉजिटिव स्टोरी का हिस्सा बन सकते हैं ऐसी और भी खबरों को देखनी के लिए जुड़े रही है दैनिक भासकर आप के साथ शेयर और डाउनलोड करें दैनिक भासकर आप